प्रेदोस्तों आप सबों को प्रेम भरा नमस्कार सत्यवचन कारिक्रम की एक और अध्यन माला में आप सब का हारदिक अभिनंदन हमारा जीवन परमेश्वर के द्वारा एक वर्दान है हम इस संसार में अकस्मिक उत्पन नहीं हुए है यदि हम परमेश्वर के द्वारा दिये गए इस वर्दान का नियमनसार संचालन करेंगे तो जीवन को हम भरपूरी से जीएंगे परमेश्वर ने हमें एक आनंदायक जीवन जीने के लिए जीवन दिया है उसने हरे एक को अलग अलग गुनों से परिपूर किया है कि हम एक दूसरे के काम आ सके लेकिन यदि हम परमेश्वर के उत्देश को जो उसने हमारे जीवन के लिए बनाया है उसे नहीं जानते हैं तो हमारा जीवन सरल नहीं होगा और जिस आनन्द के हम बागी हैं उस आनन्द को हम कभी प्राप्त नहीं कर पाएंगे जीवन के उत्देश को जानने से हमारा जीवन सरल हो जाता है परमेश्वर ने सुलिमान को उसकी उच्छा को पूरी करने पर अपरमपार आशिश दिया लेकिन जब वा अपने मन के अनुसार चलने लगा तो उसका जीवन जटिल होता चला गया यह जीवन का एक सिध्धान्त है दोस्तों राजाओं की पहली पुस्तक से अध्यन करते हुए आईए हम उसके जीवन से सीख ले कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए कि हम एक सफल और फलवन्त जीवन जी सकें यही कारण है कि बहुत से लोग आज निराशा का जीवन जी रहें तो आईए वचन के अध्यन के द्वारा इस बात को हम जानते हैं प्रेमित्रों हम सब पहले राजाओं के पुस्तक से अध्यन कर रहे हैं और आज हम अपने अध्यन के करम में देखेंगे सुलेमान की तारना यह सुलेमान के राज्य का अंत समय है परमेशर उसके लिए समस्याओं को आने देता है यशाया में लिखा है 57 अध्याय उसके 21 पद में दुष्टों को शांती नहीं है पर मिर्ष्टर का यही वचन है सुलेमान ने अब तक शांती का आनंद लिया था परन्तु अब पहली बार उसके राज में युद्ध होगा आईए हम पढ़ते हैं पहले राजाओं के पुस्तक 11 अध्या उसके 14 पद लिखा है तब यहवा ने एदोमी हदद को जो एदोमी राजवश का था सुलेमान का शत्रू बना दिया अब हम देखते हैं कि युद्ध होता है अब पद 26 में यारोबाम से हमारा परिचय होगा पहले राजाओं के पुस्तक 11 अध्या उसके 26 से 28 पद में हम पढ़ते हैं फिर नवाद और सरू आह नामक एक विदोह का पुत्र यारोबाम नामक एक एप्रेमी सरेदावासी जो सुलेमान का कर्मचारी था उसने भी राजा के विरुध सिर उठाया उसका राजा के विरुध सिर उठाने का कारण यह था कि सुलेमान मिल्लो को बना रहा था और अपने पिता दाउत के नगर की धरार बंद कर रहा था यारोबाम बड़ा शूरवीर था और जब सुलेमान ने जवान को देखा कि यह परिशरमी है तब उसने उसको यूसुप के घराने के सब काम पर मुख्या थाराया यदि पी यारोबाम एक कर्मचारी का पुत्र था सुलेमान ने उसकी योगिता और प्रतिभा को देखा और उसे लोक निर्मान विवाग का सरुच अधिकारी ठाराया अब हम पहले राजाओं के पुष्टक 11 अध्याय उसके 29 से 32 पद में पढ़ते हैं उन्हें तिनों में यारोबाम यरुशलेम से निकल कर जा रहा था कि श्रीलोवासी अईया नभी नई चादर उड़े हुए मार्क पर उससे मिला और केवल वे ही दोनों मैदान में थे तब अईया ने अपने उस नई चादर को ले लिया और उसे फाड़ कर 12 टुकड़े कर दिये तब उसने यारोबाम से कहा 10 टुकड़े ले ले क्योंकि इस्राहिल का परमिर्शर यहवायों कहता है सुन मैं राजी को सिलिबान के हाथ से छीन कर 10 गोत्र तेरे हाथ में कर दू मेरे मित्र भाश्र द्वक्ता अईया यारोबाम से मैदान में मिला और अपनी चादर को 12 टुकड़े में फाड़ कर 10 टुकड़े उसे दे कर कहा इस्राहिल का परमिर्शर यहवा यों कहता है सुन मैं राजी को सुलिमान के हाथ से छीन कर 10 गोत्र तेरे हाथ में कर दूँग अर्थात राज्य का विभाजन हो जाएगा परमिर्शर इस्राहिल का विभाजन क्यों करना चाहता था पहले राजाओं के पुस्तक 11 अध्या के 33 पद में हम पढ़ते हैं इसका कारण यह है कि उन्होंने मुझे त्याग कर सिदोनियों की देवी अस्तोरेत और मुआबियों के देवता कमोश और अमोनियों के देवता मिलकोम को दंडवत की और मेरे मारगों पर नहीं चले जो मेरे द्रिष्टी में ठीक है वह नहीं किया और मेरे विधियों और नियमों को नहीं माना जैसा कि उसके पिता दाउद ने किया भरश्र वक्ता आगे कहता है कि दाउद के कारण पर मिर्शर राजी को सुलेमान के हाथ से नहीं छीनेगा परंतु उसके पुत्र के समयवा ऐसा करेगा दस गोत्र यारोबाम को दिये जाएंगे इसलिए सुलेमान ने यारोबाम को मार डालना चाहा तो वह मिस्र के राजा शिशक के पास भाग गया पहले राजाओं के पुस्तक 11 अध्या के 40 पद में लिखा है इसलिए सुलेमान ने यारोबाम को मार डालना चाहा परंतु यारोबाम मिस्र के राजा शिशक के पास भाग गया और सुलेमान के मरने तक वहीं रहा आए अब देखते हैं सुलेमान की मृत्यों पहले राजाओं के पुस्तक 11 अध पुस्तक में नहीं लिखा है सुलेमान को येरुशलेम में सब इस्राइल पर राजी करते हुए 40 वर्ष बीते और सुलेमान अपने पुर्खाओं के संग सोया और उसको उसके पिता दावत के नगर में मिट्टी दी गई और उसका पुत्र रहुब्याम उसके अस्थान पर मित्रो सुलेमान के कामों और बुद्धी के बारे में हम पहला और दूसरा इतिहास में और अधिक पढ़ेंगे वह बड़ा रंगिला शाशक था उसने संसार के विशाल संपता इकत्र कर ली थी राजी की एक एक वस्तु से धन धान्य, सम्रिधी और भरफूरी छलकती थी न मित्रो यहां पर अध्याए 11 समाप्त होता है और अब हम अपने अध्यन को अध्याए 12 से जारी रखेंगे विशे है रहुबियाम और येरोबाम में राजी का विभाजन अधै बारा में सुलिमान का पुत्र रहुबियाम सुलिमान के गदी पर बैठा उधर येरोबाम मिस्र से लोटा और इसराहिल के दस गोत्रों को लेकर रहुबियाम के पास गया उन्होंने रहुब्याम से कर्मे कटोती की मांग की। रहुब्याम ने अपने पिता के वृध्धे परामश दाताओं का परामश अंदेखा करके युवाओं के प्रभाव में उत्री शेत्र के इन दस गोत्रों की मांग ठुकरा दी। कर्मे कटोती करने की अपेक्षा उसने कर बढ़ानी की धमकी दी, परिनाम सवरुप यरोबाम ने उन दस गोत्रों को लेकर विद्रोह कर दिया, यरोबाम ने राष्ट का राजनीतिक ही नहीं धार्मिक ब्योहाजन भी कर दिया, उसने बेतेल में और दान में एक-एक सोने का बचरा स्थापीत कर दिया, इस प्रकार उ रहुबियाम सिहासन पर बैठा, आए पढ़ें, पहले राजाओं के पुसक बारा ध्या उसके एक से पांच पद, लिखा है, रहुबियाम शकेम को गया क्योंकि सब इसराइली उसको राजा बनाने के लिए वहीं गय थे, जब नबात के पुत्र यारोबाम ने यह सुना, ज जब यारोबाम और इसराइल की समस्त सभा रहुबियाम के पास जाकर यों कहने लगी, तेरे पिता ने तो हम लोगों पर भारी जिवा डाल रखा था, इसलिए अब तो अपने पिता की कठिन सेवा को और उस भारी जिवे को जो उसने हम पर डाल रखा है कुछ हलका कर, तब हम तेरे अधिन रहेंगे, उसने कहा अभी तो जाओ और तीन दिन के बाद मेरे पास फिर आना, तब हुए चले गए, सुलिमान की निर्मान पर योजनाओं के कारण प्रजा कर से दबी हुई थी, अता उसकी मृत्यू के बाद प्रजा ने कर्मे कटवती की याचना की, सरका अधिक कर, यही इस्तिती सुलिमान के समय इसराहिल की थी, वह निर्मान कारे बढ़ा रहा था, जिसके लिए कर द्वारा खर्चा पूरा किया जा रहा था, अब प्रजा ने रहुबियाम से याचना की कि कर मे कटवती की जाए, इस इवक शासक के पास औसर था, कि वह कर मे क कटवती करके प्रजा का मन जीत ले, वह ऐसा करता तो प्रजा उसकी अनुयाई हो जाती, क्या आज कोई नेता है, जो सरकारी करमचारियों की कटवती करके, सरकारी खर्चा कम करे की करो में कटवती की जाए, रहुबियाम ने अपने बुधिमान मुर्खों की सभा बुलाई पहले राजाओं की फुस्तक बाराध्या उसके छे और साथ पद में पढ़ते हैं, तब राजा रहुबियाम ने उन बुल्हों से, जो उसके पिता सुलिमान के जीवन भर उसके सामने उपस्थित रहा करते थे, सम्मत्ती ली, इस प्रजा को कैसा उत्तर देना उचित है, इ पहले राजाओं के पुस्तक बाराध्या उसके आठ से ग्यारपद में हम पढ़ते हैं, रहुबियाम ने उस सम्मत्ती को छोड़ दिया, जो बुल्हों ने उसको दी थी, और उन जवानों से सम्मत्ती ली, जो उसके संग बढ़े हुए थे, और उसके सम्मक उपस्तित रहा करते थे, उनसे उसने पूछा, मैं प्रजा के लोगों को कैसा उत्तर दूँ, इसमें तुम क्या सम्मत्ती देते हो, उन्होंने तो मुझसे कहा, जो जुआ तेरे पिता ने हम पर डाल रखा है, उससे तू हलका कर, जवानों ने जो उसके संग बढ़े हुए थे, उसको या उत्तर दिया, उन लोगों ने तुछ से कहा है, तेरे पिता ने हमारे जुआ भारी किया था, परन्तु तू उससे हमारी लिया हलका कर, तू उनसे यो कहना, मेरे छिउंग लिया मेरे पिता की कमर से भी मोटी है, मेरे पिता ने तुम पर जो भारी जुआ रखा था, उससे मै और भी भारी करूँगा, मेरा पिता तो तुमको कोणों से तारना देता था, परन्तु मैं बिच्चों से दूँगा, अब उसने अपने समकालिनों की राये खोजी, उन्होंने सुझावतों दिये परन्तु मुर्खता पूर्ण, पहले राजाओं के पुस्तक बारा द्या, उस तब राजा ने प्रजा से कड़ी बातें की, और बुढों की दीवित समती छोड़कर, जवानों की समती के अनसार उनसे कहा, मेरे पिता ने तो तुम्हारा जुआ भारी कर दिया, परन्तु मैं उसे और भी भारी कर दूँगा, मेरे पिता ने तो कोड़ों से तुमको तारन इस प्रकार राजा ने प्रजा की बात नहीं मानी, इसका कारण यह है कि जो वचन यहवा ने श्रीलो वासी अहिया के द्वारा नबात के पुत्र यारोबाम से कहा था, उसको पूरा करनी के लिए उसने ऐसा ही ठहराया था, मित्रो रहुबियाव ने विर्धों की राय माननी क अपेक्षा युकों की राय सुनी, उसने कहा मेरे पिता ने तो तुम्हारा जुआ भारी कर दिया, परन्तु मैं उसे और भी भारी कर दूँगा, आईए अब हम आगे देखते हैं यारोबाम इसरायल का राजा और राज्य का विवाजन, पहले राजाओं के पूस्तक 12 अध अपने अपने डेरे को चले जाओ, अब हे दाउद अपने ही घरानी की चिंता कर, मेरे मित्रो, विद्रो, ग्रिह युद और अंत्तह राज्य का विवाजन, पहले राजाओं के पूस्तक 12 अध्या के 8 पद में लिखा है, तब राजा रहुबियाम ने अदोराम को जो सब ब इसराइल के निवासियों ने अदोराम पर पत्राव किया और वह मर गया, इस प्रकार उन्होंने कर अधिकारी से मुक्ति पाई, जब रहुबियाम ने सुना कि उसके साथ क्या हुआ, तब वह भी यरुशलेम को भाग गया, पहले राजाओं के पूस्तक 12 अध्या के 19 पद म आगे हम पढ़ते हैं, इस प्रकार इसराइल दावत के घराने से फिर गया और आज तक फिरा हुआ है, मित्रों पहले राजाओं की पूस्तक के लिखे जाने के समय तक इसराइल दावत के घराने से विरोत करता रहा, यह विद्रोह बेविलोन के दासोते से लोटने तक बना रहा रहा रहुबियाम का मुर्खता भरा निर्णय की प्रजा की आवाज को अनसुना करे यरोबाम दोरा दस गोत्रों के साथ उत्री राजी के स्थापना हुई आए देखें यरोबाम की मूर्थि पूजा पहले राजाओं के पूष्तक बारा ध्या उसके 2526 पद में हम पढ़ते हैं तब यरोबाम एप्रेम के पहाडी देश के शकेम नगर को दिड़ करके उसमें रहने लगा फिर वहां से निकल कर पन्वेल को भी दिड़ किया तब यरो आपने बेतेल और दान में एक-एक सोनी के बच्छडे स्थाफित करवा दिये उसने यह इसलिए किया कि उसकी प्रजा अराधना के लिए यरोशलेम ना जाए क्योंकि मंदिर वहीं था इस प्रकार उत्रिय और दक्षनी राज्य में इस्राइल का विभाजन हुआ अब हम विभाजित राज्य का वृतान पढ़ेंगे और देखेंगे कि पहला और दूसरा राज्याओं में जो इतिहास लिखा गया है वह इस प्रकार है कि कुछ इतिहास इस्राइल का है तब कुछ इतिहास यहुदा का है कहने का अर्थिया है कि इतिहास आगे-पीछे चल हम जियों जियों आगे बढ़ेंगे तेओं तेओं दोनों राजियों का इतिहात सामने आएगा और यहुदा का राज्य इस्राइल से अधिक समय स्थिर रहा और दासुत के बाद के भरशुद वक्ताओं के अतिरिक्त लगभग सभी भरशुद वक्ताओं ने इस युग में भ उसने बेतेल और दान में सोने के बच्छनों की एक-एक मुर्तियां लगा दी कि उसकी प्रजा अराधना के लिए यरुशलेम के मंदिर में ना जाये। इसराहिल राजी की एकता का भी अंत हुआ और राज्ये दो भागों में बट गया उत्री राज्य और दक्षनी राज्ये। जान भर्षद वक्ता द्वारा चल को देखेंगे। यरुबाम के विद्रों के कारण राज्ये का विभाजन हो गया और यरुबाम ने दस गोत्रों के साथ इसराहिल राज्य बना दिया। रहुबियाम में ना तो पिता के सदरिश बुद्धी थी और ना ही कूट नी थी। वही राज्य के विभाजन का उतरदाई ठहरा। उतरी राज्य इसरायल अंततह अशूरियों द्वारा दास बना का ले जाएगा और दक्षनी राज्य यहुदा बेबी लोन द्वारा। इस वृतान को पढ़ने में बड़ी उल्जन पैदा होगी। अब आप एक के बाद एक राजा बदलते हुए देखेंगे। आपको समझ में नहीं आएगा कि राजाओं के वनशावले उतरी राज्य की है या दक्षनी राज्य की और वह अच्छा राजा है या बुरा। इसके लिए आपको हमसे काल करम की तालिका मंगवानी होगी। जब मैं कालेज में नया-नया गया था तब मैंने एक बाइबल पाठी करम चुना जो बच्चों का असा था। कक्षा में प्राया पूछे जाने वले कुछ प्रश्न उसमें थे। एक प्रश्न था इस्राहिल के और यहुदा के राजाओं के नाम बताते हुए उनका संशिप्त विवरन दे। किसी विध्यारती ने वर्षों के बाद एक खोज की थी कि यदि वह राजाओं के नाम साही किया। आप स्वयम देखेंगे कि उत्री राजी का प्रतेक राजा बुरा था। एक भी अच्छा राजा नहीं था। दक्षनी राजी में 200 वर्ष से अधिक समय में केवल 8 राजा अच्छे थे। शेश सब बुरे थे। इस्राहिल के इतिहास में या एक काला धबा था तथा बी मेरे विचार में अन्ने राज्जियों में भी आपको ऐसी ही सूची देखने को मिलेगी। परंतो इसराहिल के लिए अंधकार भरे इतिहास का कारण था कि उन्हें स्वर्ग से ज्योती प्राप्त थी। उन्हें पर्मेशर का प्रकाशन प्राप्त था। इसलिए उनका उत्तरदायत्व अधिक था। मैं राजी के विवाजन के कारण को खोचते हुए सुलेमान पर ध्यान करना चाहता हूँ। सुलेमान को परमेश्वन ने राज करने के लिए विशेश बुद्धी दी थी। तथा पी वह बुद्धी उसके व्यक्तिगत जीवन में प्रवेश नहीं कर पाई। सुलेमान में आत्मिक वुद्धी या विवेक नहीं था। वह निश्य ही कुछ मूलभुत सिधान्त एवं धारनाय समझ गया था। जिनके कारण वह एक बुद्धिमार राजा बंधे में सक्षम हुआ। परन्तु उसके व्यक्तिगत, नीजी और विशेश करके उसके आत्मिक जीवन में इनका प्रवेश निश्य ही नहीं हुआ था। आप उसके राजी के आरम में ही देख पाएंगे कि उसने जुठे धर्मों से नाता नहीं तोड़ा था। सियासन पर बैठते ही वहां मूर्ति पूजा थी, जिसे उसने रोका नहीं। अपनी आखे उस ओर से बंद रखी। उसने उसके विरोध कोई ठोस कदम नहीं उठाया। दूसरी ओर वह समरिदी के प्रतीकों में व्यस्त हो गया। उसने बंदर और मोर लाने के लिए जहाज भेजे थे। बंदरों और मोर के साथ कोई बुराई नहीं थी, परन्तु जब आप परमेशर की महिमा प्रगट करने के लिए बुलाए गए हैं, तो ऐसी लालसा ठीक नहीं। आपको उसकी गवाही का जीवन जीना है। सुलिमान में निश्य ही दुर्बलता थी। नीती वचर में उसकी बुद्धी प्रगट है, तो सभुप देशक में उसकी मुर्खता। इतिहास की पुस्तकों में आप न तो दावत की और नहीं सुलिमान की चुक का उलेक पाएंगे। इतिहास की दोनों पुस्तकें और रा परमेशा का द्रिष्टिकोन। परमेशा ने दावत को शमा किया और उसका पाप धो दिया। परमेशा के द्रिष्टिकोन से लिखी इतिहास की पुस्तकों में पाप का उलेक नहीं है। परन्तु राजाओं की पुस्तकों में परमेशा ने पाप का उलेक इसलिए किया कि मन इसी प्रकार परमेशर ने सुलिमान की चूप शमा की और इतिहास की पुस्तकों में उसके पापों का उलेख नहीं है। पासियों को यह सपष्ट समझाया है। पहला योना की पत्री एक अध्या उसके छे पद में। यदि हम कहें कि उसके साथ हमारी सभागिता है और फिर अंधकार में चले तो हम जूटे हैं और सत्य पर नहीं चलते। धोखा न खाओ आप पाप में रहकर न तो परमेशर से सभा पाप में जी रहे हैं। सिध हो चुका है कि वे अनेतिक हैं परंतो मनश्य फिर भी उन्हें सहयोग दे रहे हैं। मैं कभी नहीं समझ पाया कि क्यों ऐसा हो रहा है। वे परमेशर को मुर्ख नहीं बना सकते। निश्य ही उनकी सभागिता परमेशर के साथ नहीं है। सुलि दोनों ही ने परमिर्शक को दुखद विफलता प्रदान की। सबवदेशक की पुस्तक अध्याय दो उसके पद 17 में सुलिमान ने कहा इसलिए मैंने अपने जीवन से ग्रणा की क्योंकि जो काम संसार में किया जाता है मुझे बुरा मालूम हुआ क्योंकि सब कुछ व्यर्थ और वायू को पकड़ना है सुलिमान की महिमा नाश्वान थी हमारे प्रविश्यों ने कहा था कि सुलिमान अपने संपुन वैभाव में सोसन के उस फूल के समान भी नहीं था जिसे अंदेखा किया जाता है क्या मैं आपसे कह सकता हूं कि सांसारिक धन संपता और भी नाश्वान महिमा है मेरे मित्रो मैंने यहां सुलिमान की प्रिष्ट भूमि समझाई है मेरे विचार में तो मैंने उसके दफन का संदेश सुना दिया है अब हम एक विवाजित राजी देख रहे हैं जिसका मुख्य कारण सुलिमान का पाप था यरुबाम की वेदियों के लिए भश्यदवानी अधिक समय ना लगाते हुए हम आगे बढ़ेंगे या इतिहास है यहां दो राजी होंगे जो या तो आगे पिछे होंगे या साथ साथ होंगे या एक दूसरे को अतेशादित करेंगे यरुबाम जो उत्री राजी की राज गद्दी पर बैठा उस नहीं चाहता था अता उसने अपनी प्रजा को अराधना के लिए बेतेल और दान में एक-एक सोने का बचरा स्थाफित कर दिया मेरे मित्रो या क्या ही त्रास्ति पूर्ण कार्य है आज हम मैंसे कई लोग भी ऐसी ही कार्यों को करते हैं इसलिए मुझे और आपको विचार क के भवन और राजभवन को बनवाने में 20 वर्स लगे आज का प्रश्न है किस राजा ने सोने का बच्छडा स्थापित कर इस्राइल रास्ट्र का राजनैतिक और धार्मिक विवाजन कर दिया A. रहुबियाम B. सुलेमान C. आसा D. या रोबाम मित्रों इस प्रस्न का उत्तर हमें कल सुबा 6 बजे से पहले विकल्प A, B, C या D के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ 9651433397 पर SMS या WhatsApp करें सभी विजेताओं को विशेश पुरसकार प्रदान की जाएगी. धन्यवाद क्या आपको ये कारेक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस्कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं प्रिमित्रों, हमने यशेय संतावन उसके 21 पद में इस बात को पढ़ा था और देखा था कि दुस्टों के लिए शान्ती नहीं है, मेरे परमेश्वर का यही वचन है. ये बाइबल कहती है, हमने इसराइल रास्ट में एक भायानक दिन के आने का परिचे देखा है इसकी संपून घटनाओं को देखना अभी हमारे लिए बाकी है और हम सब के लिए इसे जानना अती आवश्चक है क्योंकि इसमें हमारे जीवन के उद्देश को प्रगट किया गया है दाउद नैदिक्ता के संबन्ध में परमेश्वर के विरुद्ध चला लेकिन वा हमारे समान ही एक पापी मनुश्य था लेकिन जब उसे मालूम हुआ तो वा परमेश्वर की और फिरता है यही परमेश्वर हमसे भी चाहता है हमारे पास, परमिश्वर का वच्चन है कि हर समय मार्ग दरशन प्रापट कर सके। सुलिमान ने अपने पिता के जीवन को देखा था, कि वो किस परमिश्वर की अरादना करता था, वो उसकी आशीश का आनंद जीवन भर उठाया, लेकिन वह सदा परमेश्वर के मार्ग में नहीं चला जिस कारण उसकी पीड़ी में उथल पुथल का दिन आ गया राज विभाजन के तरफ अग्रसर होने लगा हमारे भी पारिवारिक और वैक्तिगत जीवन के अंदर उथल पुथल का कारण भी अक्सर यही होता है इसलिए आज के अध्यन के अनुसार हम अपने जीवन का मोल्यांकन करें और परमेश्वर की और फिरें तो वह हमें निश्चित आशीश देगा क्योंकि उसने हमें आशीश देने के लिए बनाया है आईए हम सब मिलकर इस बात के लिए प्रार्थन करें हमारे स्वर्गे पिता हमारे प्रभू इश्चित के नाम से आपके सनमुख में आ करके फिर से धन्वाद देते हैं पिता इस समय हम बिंती करते हैं कि आप हमारे दर्शकों पर अपना अनुग्र बनाए रखे जो पिता प्रती दिन इन अध्यनों के दोरा आपको खोजने का प्रयास कर रहे है प्रबू आप उनके जीवन में शान्ती और आशीश भर दे पिता ऐसे लोग जो आज किसी कारण से दुखी हैं जिनके जीवन में निराशाये हैं प्रबू आप एक आशावान परमेश्वर है आप हमारे जीवन में आनंद को प्रफुलिट करने वाले परमेश्वर हैं इसलिए प्रभू हमारे सभी दर्शकों के लिए प्रार्थना करते हैं यदि कोई भी दुख का कारण उनके जीवन में है तो इशू नासरी के नाम से आज उसे दूर करें आदर और महिमा के साथ इस बिंटी को इशू के ही नाम से मांगते हैं आमेन अगले प्रसारण में इस अध्यन को आगे बढ़ाएंगे तब तक परमेश्वर के साथ चलते रहें परमेश्वर आपको भोतायत से आशिश दे धन्यवाद करें कर दो